आज पता नहीं कितने सालों के बाद मैं ऐसे खड़े होकर यूट्यूब पे वीडियोस बनाना शुरू करूंगा। इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न है, मैं खुद का कॉन्फिडेंस इंप्रूव करना चाहता हूँ। मुझे ऐसा लग रहा था कि बैठे बैठे मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो गया था वीडियोस बनाने में, आप सबको वो अपने आइडिया समझाने में। इसलिए मैंने सोचा कि अगर फ्यूचर में मेरे को ऐसा मौका मिलता है कि कहीं पर मुझे स्टेज पर जाना पड़ा और वहाँ पर मेरे को कोई प्रेजेंटेशन या फिर कोई भी अपनी स्पीच देनी पड़ी, तो क्या मैं इतना ज़्यादा कंफर्टेबल हो पाऊँगा? क्या मेरी ये जो हाथ खोलने की बॉडी लैंग्वेज होगी ये सही तरीके से मैं कन्वे कर पाऊँगा अपने ऑडियंस को? इसीलिए आज के बाद जितने भी वीडियोस रहेंगे वो मैं ऐसे खड़े होकर ही बनाऊंगा आप सबके लिए। पीछे का बैकग्राउंड थोड़ा अच्छा नहीं होगा तो एडजस्ट कर लेना। आज के इस वीडियो का जैसा कि आपने टाइटल देखा, मैंने लिखा हुआ है कि हमारे जो पेरेंट्स होते हैं वो हमें सपोर्ट नहीं करते हैं हमारे करियर के लिए, क्योंकि जब एक बच्चा कॉलेज में जाता है तो वो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स यार अपने पेरेंट्स के मतलब जो उन्होंने करियर उस बच्चे के लिए डिसाइड किया होता है उसकी वजह से जाता है। लेकिन हमारे पास इतना ज़्यादा हमें शुरुआत में पता ही नहीं होता है कि अब हमें क्या ये सही करियर है हमारे लिए या फिर नहीं है। लेकिन आने वाले कॉलेज के सालों में यार हमें पता चलता है कि हाँ, वीडियो एडिटिंग एक ऐसी चीज़ है, फ्रीलांसिंग करके कुछ ऐसी चीज़ है जिसके अंदर मैं अपना करियर बनाना चाहता हूँ। और मेरा जो बहुत ज़्यादा टाइम है वो ऐसी बेकार डिग्री की तरफ जा रहा है जो मेरे पेरेंट्स ने मुझे कहा था करने के लिए, और मैं कहता था कि मुझे ये सब चीज़ें नहीं करनी है, लेकिन फिर भी मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है। इसीलिए शायद से अगर मैं अगर अपना सारा टाइम अपनी इस चीज़ के ऊपर फोकस करता हूँ जो मैंने डिसाइड की हुई है, जैसे कि फ्रीलांसिंग, वीडियो एडिटिंग, ये सब वगैरह, तो अगर पेरेंट्स मेरे मेरे को अलाउ कर देते हैं तो मैं बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल सक्सेसफुल फ्यूचर अपना बना सकता हूँ। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स होता क्या है यार कि हमें ना निराशा को फेस करना पड़ता है। वो क्यों? क्योंकि हमारे पेरेंट्स कभी भी हमें समझते नहीं हैं, हमें अलाउ नहीं करते हैं। इस सब चीज़ को समझाने के लिए मैं आपको एक स्टोरी सुनाना चाहता हूँ, बहुत प्यारी सी स्टोरी। आज से तीन चार साल पहले जब मैंने कोविड के टाइम पे अपने करियर की शुरुआत की थी ना, चाहे वो एफिलिएट मार्केटिंग से हो या फिर छत के ऊपर जाकर वो Instagram के लिए वीडियोस बनाने से हो या फिर अपने इस यूट्यूब चैनल की शुरुआत करनी थी, अगर उसके बाद जाकर मैंने कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट किया, चाहे ये माइक लेना हो या फिर अपने पेरेंट्स को ये बताना हो कि डेढ़ साल के बाद मैं बाइक लेकर पूरा इंडिया ट्रैवल करना चाहता हूँ, ट्रैवल व्लॉगिंग करना चाहता हूँ, या फिर मैंने कितने भी पैसे खर्च किए हों कोर्सेज़ के ऊपर, चाहे वो आज से तीन साल पहले एफिलिएट मार्केटिंग के लिए दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करना हो किसी एक बंदे के साथ, या फिर अभी रिसेंटली चालीस से पचास हज़ार रुपये एक वीडियो एडिटिंग के कोर्स के ऊपर स्पेंड करना हो, मेरे पेरेंट्स ने कभी भी मुझे इन सब चीज़ों के लिए सपोर्ट नहीं किया, कभी भी। अब प्रॉब्लम ये नहीं है यार कि मेरे पेरेंट्स गलत है, my parents are the best parents in the world, they have raised me very well, और उन्होंने मेरे को वो हर एक चीज़ दी हुई है जो शायद से तुम सोचते हो कि हमारे पास ये होनी चाहिए थी, मुझे वो हर एक चीज़ मिली हुई है। लेकिन प्रॉब्लम ये आती थी यार कि ना जब भी मेरे पेरेंट्स मुझे ऐसे सपोर्ट नहीं ना करते थे इन सब चीज़ों के लिए, तो मेरे दिमाग में ना सिर्फ यही दो तीन क्वेश्चंस वगैरह आया करते थे, बहस आया करती थी, बसड़ आया करती थी कि मैं तो अपनी जगह पे सही कर रहा हूँ ना, मेरे को तो पता चल चुका है कि नाइन टू फाइव करके कोई भी इंसान अमीर नहीं बनता है। और जब मुझे पता चल रहा है कि मैं इस वाली चीज़ के अंदर जाकर, फ्रीलांसिंग के अंदर जाकर या फिर यूट्यूब के अंदर जाकर अच्छा खासा एक वेल्थ जनरेट कर सकता हूँ, तो मैं क्यों ना इस फील्ड के अंदर जाऊँ। अगर मुझे पता चल चुका है कि मैं गवर्नमेंट जॉब नहीं करना चाहता हूँ, जस्ट बिकॉज मुझे पता है कि वहाँ पर मेरा सक्सेस का जो चांस होगा वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा और जिसकी वजह से मैं अपने पेरेंट्स के बहुत सारे पैसे, कोचिंग के जो पैसे होंगे वो वेस्ट कर रहा हूँ। तो क्या मैं सही नहीं कर रहा हूँ अपने पेरेंट्स को पहले ही बोलकर यार कि मैं इन सब चीज़ों को परस्यू नहीं करना चाहता हूँ और मैं एक दूसरी फील्ड है जिसको परस्यू करना चाहता हूँ। दिमाग में बस यही ख्याल आया करते थे। और जब भी मैं इनको बोलने की कोशिश करता था ना, अपने पेरेंट्स को समझाने की कोशिश करता था ना, तो उनके आगे से हमेशा ना सेम टू सेम आंसर आया करते थे। और सबसे नंबर वन जो उनके मतलब आगे से मतलब मेरे को आते थे ना आंसर, वो ये थे कि बच्चे हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि हम तेरे को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, हम तो चाहते हैं कि तू ज़िंदगी में बहुत बड़ा इंसान बने, हम तो ये चाहते हैं कि तू यहाँ से पैसा कमाए जहाँ से भी तू कमाना चाहता है और यहाँ से निकल जाए, और फिर तू उसके बाद अपनी बीवी के साथ सेटल हो जा। हमारे पास हमने इतने पैसे कमाए हुए हैं कि हमें कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी तुझसे पैसे मांगने की, और हम ये चाहते हैं कि तू तो अपने करियर को सेटल करे, लेकिन तू पहले एक सिक्योर सी जॉब ले ले। और एक नंबर वन ना, मेरे को भी ये सब चीज़ें ना बहुत अच्छी लगती है सुनने में कि हाँ यार शायद से पेरेंट्स गलत थोड़ी ना बोल रहे हैं। लेकिन एक जो पॉइंट होता था ना, वो बोलते थे मेरे को समझाने के लिए ताकि मैं इस गलत रास्ते पे ना जाऊं या फिर इन सब चीज़ों के अंदर ना जाऊं, वो ये होता था हमेशा से कि तेरी अभी उम्र ही क्या है, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, अभी तो तेरे पास पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है ये सब काम करने के लिए, तो तू पहले एक सिक्योर सी जॉब ले ले जो कि गवर्नमेंट जॉब है, उसकी प्रिपरेशन कर ले। और अगर तू तीस साल की उम्र में, इकतीस साल की उम्र में अपना फ्यूचर भी मतलब स्टार्ट करता है इन सब चीज़ों में बिल्ड करना, तो तेरे पास एक बैकअप ऑप्शन तो है। और मेरे दिमाग में ना हमेशा इन सब चीज़ों की तो समझ आया नहीं करती थी, मैं हमेशा आगे से ना दो ही आंसर पूछा करता था, क्वेश्चंस पूछा करता था। वो ये कि अगर मुझे पता चल चुका है कि किस चीज़ के अंदर मेरा इंटरेस्ट नहीं है तो मैं उस चीज़ को क्यों करूं, मैं क्यों आज के आज ही सब आ, काम स्टार्ट नहीं कर सकता ये सब, और आप मुझे क्यों सपोर्ट नहीं कर रहे हो जब मैं आपके भले के लिए ये सब कर रहा हूँ। मैं भी तो यही चाहता हूँ ना कि आपको इन सब चीज़ों से ज़्यादा पैसा जनरेट करूँ और आपको वो लेविश लाइफस्टाइल दूँ जो बाकी के लोग यूट्यूब पे अपने पेरेंट्स को देते हैं, तो मैं गलत कहाँ पर हूँ। और ये पूरी कॉन्वर्जेशन के अंदर ना ना कभी उन्हें समझ आया और ना कभी मुझे समझ आया, और एंड ऑफ द डे में मैं उदास होकर अपने कमरे में चला जाया करता था या फिर फ़ोन कट कर दिया करता था, और पेरेंट्स भी नहीं समझते थे कि हाँ ठीक है ये हमारी बातें ही नहीं सुनता है। मुझे पूरे चार साल लग गए इस सिचुएशन का परफेक्ट आंसर ढूंढने के लिए कि एक्चुअली में ये सिचुएशन होती क्यों है। अब मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि ये सिचुएशन होती क्यों है। मैं, मेरा एक क्लाइंट है जिसका नाम है Arvind Padma Raju and he is from Dubai.
तो वो एक बहुत बड़ा कोच है, तो ही इज़ इनटू फिटनेस वाली इंडस्ट्री। तो हमारी क्या होती है, हमारी ना टीम मीटिंग्स वगैरह होती हैं, और एक टीम मीटिंग के अंदर मैं उसके साथ जूम पे कनेक्ट हुआ था और बाकी के टीम मेंबर्स भी कनेक्ट हुए थे। और ना he is generating a good amount of revenue, मतलब एक महीने के अंदर मतलब 10-15 लाख रुपए से ऊपर मतलब वो जनरेट कर रहा है। और अगर एक ऐसा इंसान है जो इतना सब कुछ उखाड़ पा रहा है, तो ऑब्वियसली बात है कि उसके अंदर कुछ ना कुछ तो ऐसी स्किल्स होंगी ना जो मेरे अंदर अभी शायद से नहीं है, जो तुम्हारे अंदर अभी शायद से नहीं है। तो मैं उसके साथ बात कर रहा था इन सब चीज़ों के बारे में, और टीम मीटिंग के दौरान ना उसने एक टीम मेंबर को एक चीज़ बोली कि हमारे लिए इस लाइफ में कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जिन लोगों ने पास्ट में हमारे साथ गलत किया होता है ना, तो हम उन लोगों को माफ़ कर दें अपने दिल से, क्योंकि अगर हम इन सब चीज़ों को बात माफ़ नहीं ना करेंगे तो वो ना हमारी ज़िंदगी के अंदर ट्रॉमा बन के रह जाती है हमारे दिमाग में। और जब भी हमारे दिमाग में या फिर हमारे सामने कोई ऐसा इंसिडेंट आता है ना उस इंसान को लेकर जिसने हमारे साथ गलत किया हुआ होता है, तो ना वो चीज़ हमें ही अंदर से खाने शुरू हो जाती है। और वो उस इंसान के लिए कुछ गलत नहीं करती है, लेकिन ना तुम्हारे मेंटल पीस को बहुत ज़्यादा ख़राब कर देती है। इसलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि तुम लोगों को माफ़ करना शुरू करो जिन्होंने तुम्हारे साथ गलत भी किया हुआ है। तो वहाँ पर एक टीम मेंबर थी और उसने ये वाली बात उठाई कि अरविंद, मेरे स्टार्टिंग के करियर में जब मैं बोलती थी कि मेरे को एज अ फिटनेस कोच की तरह काम करना है, तो मेरे जो फादर थे उन्होंने कभी भी मेरे को सपोर्ट नहीं किया। और अब जब मैं थोड़े से पैसे कमाने लग गई हूँ तो वो मेरे को थोड़ा-थोड़ा सपोर्ट करने लगे हैं। लेकिन आज मेरे दिल के अंदर ये वाली फीलिंग आ जाती है कि उस टाइम पे उन्होंने मेरे को सपोर्ट नहीं किया था जब मेरे पास कुछ भी नहीं था। आज जब मेरे पास सब कुछ है, जब मेरे पास थोड़े से पैसे भी वगैरह मैं कमाने लगी हूँ, तो मेरे फादर मेरे को सपोर्ट करने लगे हैं और वो मैं उनको दिल से कभी माफ़ नहीं कर पाती हूँ। तो मैं क्या करूँ, क्या ये चीज़ गलत है? और अरविंद ने वहाँ पर एक चीज़ समझाई कि हाँ ये बिल्कुल गलत है। तो मैं सोच रहा था कि ये तो अरविंद के लिए कहना बहुत ज़्यादा आसान है, बिकॉज अरविंद एक पॉइंट पे पहुंच चुका है, एक अपने करियर में पहुंच चुका है जहां पर उसको शायद से बाकी वाली चीज़ों के बारे में इतना ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। उसकी शादी हो चुकी है, उसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है इस जिसके बारे में उसको ये लोड लेना पड़े कि उसकी जो गर्लफ्रेंड है वो उसे सपोर्ट नहीं करती है, या फिर जो उसके पेरेंट्स हैं तो वो उसे सपोर्ट नहीं करते हैं। तो मेरे को आउट ऑफ क्यूरियोसिटी एक क्वेश्चन पूछने का मन किया और मैंने उसे डायरेक्टली इस चीज़ के बारे में नहीं बोला कि what if your wife will not support you, but मैंने उसे एक सिचुएशन में डाला। मैंने बोला Arvind, I will ask you a question, और अरविंद ने बोला कि yes Saksham, please ask me. मैंने उसे ये बोला कि इन लाइफ हमारे साथ ऐसा क्यों होता है कि हम सब कुछ ठीक करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि यार मैं जितना भी काम कर रहा हूँ अपने पेरेंट्स के लिए काम कर रहा हूँ, अपनी गर्लफ्रेंड के लिए काम कर रहा हूँ, मैं अपना एक लाइफस्टाइल बिल्ड कर सकूँ ताकि मैं वो रिसोर्सफुल आदमी बन सकूँ जो अपनी फैमिली को फीड कर सके आने वाले टाइम में। लेकिन हमारे जो ये लोग होते हैं आसपास के, ये हमें सपोर्ट नहीं करते हैं, ऐसा क्यों होता है?
तो अरविंद ने वहाँ पर एक एग्जाम्पल लेकर मुझे समझाया और वो एग्जाम्पल ने ना मेरे को परफेक्ट आंसर दे दिया इस चीज़ का कि हमें क्यों इस चीज़ को नहीं सोचना चाहिए कि हमारे पेरेंट्स हमें सपोर्ट नहीं करते हैं। उसने ये बात बताया कि आज तक जितना भी मैंने अपना काम मैं कर रहा हूँ या फिर जितनी भी चीज़ें मैं बिल्ड कर रहा हूँ, इसके अंदर जो मेरी वाइफ है वो मुझे बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती है। My wife and her family members is totally against me कि मैं ये चीज़ सब चीज़ें क्या कर रहा हूँ। They want me to do a suitable मतलब एक job. And I was like कि यार ये आदमी तो इतने बड़े लेवल पे भी पहुंच चुका है कि जहां पर तो I guess सबको इससे सपोर्ट करना चाहिए, then why her family and her you know wife is not supporting her. I thought कि वो टॉक्सिक है, लेकिन आई रियलाइज्ड जब मेरे को एक उसने एक ऐसी बात समझाई जिसने मेरा दिमाग खोल कर रख दिया और जो अब तुम्हारा दिमाग खोल कर रख देगी। ही वॉज लाइक कि सक्षम, ये जो हमारी ज़िंदगी होती है ना, इसके अंदर ना हमको एक जो दिमाग मिला होता है ना, इसके अंदर हमने एक विजन बनाया होता है। अब फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने आज से तीन साल पहले ये अपने दिमाग में एक विजन बनाया कि मेरे को यूट्यूबर बनना है और यूट्यूबर अगर मैं बनूंगा तो उसके बाद मेरी लाइफ आज से दस साल के बाद इस तरीके की हो जाएगी। मेरे मीटअप्स हुआ करेंगे, मेरे इनकम सोर्सेज इतने तरीके से हुआ करेंगे, मैं ब्रांड कोलैबोरेशन से भी पैसा कमा रहा हूँगा, मेरे पास फेम भी आ रहा होगा, वो हर एक चीज़ आ रही होगी। और इसके लिए मेरे को अपने बहुत सारे साल सैक्रिफाइस करने पड़ेंगे, बिल्ड करने पड़ेंगे, जो बहुत सारे लोग नहीं कर रहे हैं। ये विजन मेरे दिमाग में आया कि मेरे को यहाँ पर पहुँचना है आने वाले दस साल में। अपने दिमाग में मैं वो देख भी पा रहा था उस रियलिटी को कि हाँ कि मेरे को यहाँ पर पहुँचना है और मैं उस टाइम पे क्या-क्या चीज़ें कर रहा हूँ। लेकिन क्या वो सेम टू सेम विजन क्या मेरे पापा ने देखा, क्या वो सेम टू सेम विजन मेरे घर वालों ने देखा, या फिर मेरी गर्लफ्रेंड ने देखा, या फिर मेरे किसी एक दोस्त ने देखा? जब वो चीज़ उन्होंने अपने दिमाग में देखी ही नहीं है तो वो तुम्हें कैसे सपोर्ट करेंगे? उनकी एनर्जी और तुम्हारी एनर्जी कैसे अलाइन होगी एक दूसरे के साथ? अगर आज के टाइम पे तुम कॉलेज के फर्स्ट ईयर में हो या फिर तुम्हारी कोई भी एज है और तुम बैठ के इस यूट्यूब वीडियो को समझ रहे हो और तुम्हारे अंदर ये क्वेश्चन है कि why my parents are not supporting me, और तुम इस वीडियो को देख रहे हो हाँ क्योंकि तुम्हें पता है कि आज के टाइम पे selfimprovement की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तुम्हें पता है कि एक कोर्सेज को लेने से क्या होता है क्या नहीं होता है, कैरी मिनाटी ने क्या उखाड़ा, भुवन बाम ने क्या उखाड़ा, या फिर आज के टाइम पे रणवीर अलाहाबाद या साकेत गोखले, जितने भी ये लोग हैं इन्होंने कितना उखाड़ दिया है ज़िंदगी के अंदर। तो तुमने अपने दिमाग में वो विजन बनाया कि मैं इन लोगों के जैसा कुछ करना चाहता हूँ अपने दिमाग में। ये सब चीज़ें तुमने देखी, तुमने सक्षम भैया को देखना शुरू किया, तुमने अपने दिमाग में वो अपना फ्यूचर सेल्फ देखा, लेकिन क्या तुम्हारे पेरेंट्स ने वो चीज़ देखी? नहीं। तो कैसे तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें सपोर्ट करेंगे? इसका एक और एग्जाम्पल मैं अपने पेरेंट्स का ले लेता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मेरे पापा ने मेरे को हमेशा इस चीज़ के बारे में कहा कि ज़िंदगी में चाहे जो मर्ज़ी हो जाए, तुम्हें पैसे को सेव करना है, पैसे को सेव करना है, पैसे को ही सेव करके रखना और कुछ भी नहीं, बेफालतू के खर्चे वगैरह नहीं करने हैं। अब मेरे डैड के साथ 22 साल पहले, 23 साल पहले क्या-क्या सिचुएशन रही, उन्होंने कितनी गरीबी देखी, उन्होंने कितना स्ट्रगल झेला, उन्होंने कितनी रातें अपनी नहीं सोई और कितनी रातें जाकर अपना काम करते रहे, वो सब चीज़ें और वो दुख और वो दर्द और वो सक्सेस, वो तो उन्होंने देखा हुआ है ना। तो मैं क्या कभी भी समझ पाऊंगा उस चीज़ को कि मेरे पेरेंट्स क्या बोल रहे हैं, पैसे के लिए उनका मतलब क्या है? मैं तो कभी भी नहीं ना समझ पाऊंगा। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अगर ये माइक खरीदा तीस हज़ार रुपये की, ये मैंने इतनी सी चीज़ खरीदी, मुझे पता है क्योंकि मेरे दिमाग में मैंने इस चीज़ के बारे में सोचा कि ये चीज़ मुझे कितना ज़्यादा हेल्प करेगी, लेकिन क्या कभी भी मेरे पेरेंट्स इस चीज़ को समझ पाएंगे? नहीं, ऑब्वियसली बात है नहीं, क्योंकि उन्होंने कभी भी इस चीज़ को अपने दिमाग में लाया ही नहीं, कभी सोचा ही नहीं कि भाई दस साल के बाद ऐसा भी हो सकता है। इसीलिए हमारे साथ ये प्रॉब्लम होती है कि हमारे पेरेंट्स के और जो हमारा विजन होता है वो अलाइन नहीं करता है। इसी का मेन रीज़न होता है कि सारे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं। और इस सिचुएशन पे करना क्या चाहिए? इस, इस सिचुएशन पे करना ये चाहिए कि तुम्हें बहुत ज़्यादा सेल्फ अवेयरनेस होनी चाहिए, जो कि मेरे को अरविंद ने सजेस्ट किया। मैंने पूछा अरविंद से कि मैं सब कुछ समझ गया कि what you are saying कि हाँ हमारा विजन अलाइन नहीं करता है, लेकिन इस चीज़ का सोल्यूशन क्या है? इस चीज़ का सोल्यूशन यही है कि तुम्हा-, तुम्हें इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए कि कौन ऐसे इंसान हैं जिनकी जो एनर्जी है वो तुम्हारे साथ अलाइन नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम आज के टाइम पे मेरे पास आओगे और बोलोगे कि भैया क्या मुझे वीडियोस बनाने चाहिए, मैं ऑब्वियसली तुम्हें बोलूँगा कि वीडियोस बनाने चाहिए, तो तुम्हें ऐसे लोगों के साथ रहना पड़ेगा जो तुम्हारा विजन समझ सकते हैं, और जो लोग तुम्हारा विजन नहीं समझ सकते हैं, जैसे कि तुम्हारा पेरेंट्स, तुम्हारी गर्लफ्रेंड, तो इन सब लोगों को तुम्हें छोड़ना नहीं है, लेकिन अपने आप को इन लोगों के सामने सरेंडर करना है कि हाँ ठीक है, जो भी आप बातें बोल रहे हो ठीक है, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ना उन्हें समझाने की ज़रूरत है। विद टाइम जब तुम रिजल्ट्स लाना शुरू करोगे ना अपने किसी भी काम से, तो वो सब लोग तुम्हें समझ आएंगे। और यहाँ पर ना अवेयरनेस के साथ साथ ना तुम्हें एक और चीज़ के बारे में पता होना चाहिए कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है कि जैसे, अ, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक मैं उस लड़के के लिए कहना चाहता हूँ कि जिसकी एक गर्लफ्रेंड है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स यार हमारे साथ क्या होता है कि हम ये बोलते हैं कि, अ, यार मैं तो रिलेशनशिप के अंदर आया था खुश होने के लिए, लेकिन आज के टाइम पे ऐसा क्यों हो रहा है यार कि जब मैं इतना काम करने की कोशिश कर रहा हूँ, जब मुझे पता है यार कि उसके पेरेंट्स कभी भी अलाउ नहीं करेंगे मेरे साथ उसकी शादी करवाने के लिए, इसलिए मैं ये सब चीज़ें बिल्ड कर रहा हूँ, और इन सब चीज़ों को बिल्ड करने के लिए मुझे लगेगा टाइम, और जो मेरी बंदी है वो इन सब चीज़ों को समझती नहीं है, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि यार मेरा पार्टनर टॉक्सिक हो गया है, वो मुझे समझता नहीं है, ये नहीं होता है, वो नहीं होता है। At this time you have to understand only one thing कि वो अगर एक पार्टनर है जो तुम्हारे साथ आया, वो तुम्हारे लिए आया था, तुम्हारे गोल के लिए नहीं आया था, तुम्हारे विजन के लिए नहीं आया था।
उसने तुमसे प्यार किया था, जो तुम ये बाहरी चेहरा है ना तुम्हारा कि तुम एक कैसे इंसान हो, उसके लिए प्यार किया था। उसे नहीं फ़र्क पड़ता है कि तुम अपने गोल्स को लेकर अपना टाइम कहाँ पर स्पेंड करते हो, नहीं, उसे तुम्हारे वक्त से प्यार था कि तुम उसके साथ टाइम स्पेंड करो। उसे तुम्हारे वक्त से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम अपना टाइम कहाँ पर अपने करियर बनाने के लिए कर रहे हो या फिर कुछ भी नहीं कर रहे हो। तो ये एक बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, बिकॉज विद टाइम ना क्या होता है, जैसे जैसे तुम बड़े होते हो ना तो तुम पेरेंट्स को समझाने में, सोसाइटी को समझाने में, गर्लफ्रेंड को समझाने में अपना बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर देते हो, वेस्ट कर देते हो, क्योंकि उन्हें वो सब चीज़ें कभी समझ में आएंगी नहीं और तुम कभी उन्हें समझा पाओगे नहीं। इसलिए तुम्हारे पास एक सेल्फ अवेयरनेस होनी चाहिए कि ठीक है, ये मेरा विजन है, इस विजन को वही लोग समझ पाएंगे जिन्होंने, जो इस रास्ते पर चल रहे हैं, जो इस रास्ते पर नहीं चल रहे हैं वो मेरे इस विजन को कभी भी नहीं समझ पाएंगे। So this was the whole thing which I wanted to tell you. I hope आपको इस चीज़ से कुछ समझने के लिए मतलब समझ आ गया हो। Till then I see you all in the next video. SAKSHAM MAHAJAN this side. Peace and remember, it's not over until we win.